हेलो एवरीवन, तो JPSC MAINS के PAPER V ECONOMY वाले सेक्शन के लिए मैंने आपको कुछ क्वेश्चंस दिया था। उसका क्वेश्चन नंबर थ्री जो कि नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी पर आधारित था और क्वेश्चन नंबर फोर जो कि एग्रीकल्चरल मार्केटिंग पर आधारित था, उन दोनों क्वेश्चंस को अभी हम लोग डिस्कस करेंगे। ओके, और कुछ लोग क्वेश्चन बैंक के बारे में पूछ रहे थे मेंस का, तो देखिए झारखंड, बिहार, यूपीएससी किसी का भी आपको अगर क्वेश्चन बैंक मिलता है प्रीवियस ईयर का किसी भी पब्लिकेशन का, वो मैटर नहीं करता है, कोई भी क्वेश्चन बैंक आप लेकर क्वेश्चन उसमें से प्रैक्टिस कर सकते हैं। ठीक है, प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन जो जिसमें दिया हुआ है वो क्वेश्चन बैंक बेस्ट है, ठीक है, क्योंकि वो कमीशन का क्वेश्चन है, वो सब स्टैंडर्ड क्वेश्चन है, ठीक है, तो उसी को प्रैक्टिस करेंगे। और क्वेश्चन बैंक को क्वेश्चन बैंक की तरह यूज़ करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन बैंक सवालों के लिए लिया जाता है, जवाबों के लिए नहीं, ठीक है ना। जवाब आपको खुद उसका तैयार करना है, आपको पता है आंसर कैसे लिखा जाता है, फॉर्मेट क्या है, है ना, आपका मार्किंग स्कीम अलग है, आपका वर्ड लिमिट अलग है, वो क्वेश्चन बैंक को नहीं पता है, वो आपको पता है, तो उस अनुसार जो है आप लिखने का कोशिश करेंगे उसको, ठीक है। थ्योरी क्वेश्चन ही तो लिखना है, ठीक है, करंट अफेयर्स वगैरह तो उसमें रहेगा नहीं आपको ज़्यादा, अभी का, अभी के लिए रिलेवेंट करंट अफेयर्स तो रहेगा नहीं, ठीक है ना। तो थ्योरी क्वेश्चन जो है उसमें से चुनकर पॉलिटी का, हिस्ट्री का, ओके, ज्योग्राफी का, इन सब का प्रैक्टिस करेंगे, थ्योरी क्वेश्चन वहाँ से लेकर के, ओके। और सॉल्यूशन नहीं देखेंगे, सॉल्यूशन से मतलब नहीं है। क्वेश्चन बैंक सिर्फ क्वेश्चन भी दिया हुआ रहता है तो इनफ है आपके लिए। ये स्कूल का और कॉलेज का गाइड बुक नहीं है, ठीक है ना, कि आपको उससे आ जाएगा क्वेश्चन और आप जो है सो उसको छाप दीजिएगा वो सही हो जाएगा। वैसा तो फिर गाइड बुक रहता तो फिर सब लोग वही पढ़ लेते हैं। आंसर आपको खुद तैयार करना होगा उसका, है ना, अपना आंसर, अच्छा answer, quality answer, okay. Question bank is question bank, वो आंसर बैंक नहीं है, आंसर बैंक आपको खुद रेडी करना है। तो क्वेश्चन पर आते हैं, वो है नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी के ऊपर क्वेश्चन था पहला, ठीक है। प्रोविजंस लिखना था और कितना सक्सेसफुल हुआ ये बताना था आपको। तो नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी अगेन इसमें बहुत सारा डेटा है, तो ये डेटा इंटेंसिव क्वेश्चन है, आपको डेटा पता होना चाहिए, ठीक है। तो अगेन और सक्सेसफुल हुआ कितना ये भी बताने के लिए आपको अभी का करेंट डेटा भी पता होना चाहिए। तो इस क्वेश्चन के लिए, इस टाइप के क्वेश्चन के लिए आ, आपको डेटा जो है ढेर सारा याद रखना पड़ेगा, है ना। उसके बाद डेमोग्राफिक फीचर्स वाला जो आपका टॉपिक है उसमें ये जो नेशनल पॉपुलेशन के ऊपर जो क्वेश्चन है वो सब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। अभी सेंसस का डिले होना, ठीक है, दो हज़ार इक्कीस में आपको सेंसस का रिजल्ट आना था, उसके अलावा ये डिले हो गया, है ना। उसके अलावा एनपीआर बराबर न्यूज़ में रहता है, ठीक है ना। तो इन सब चीज़ों की वजह से नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर, है ना, इन सब चीज़ों की वजह से जो आपका पॉपुलेशन का मुद्दा है वो हमेशा न्यूज़ में बना रहता है। तो आप इससे बिल्कुल एक क्वेश्चन इस साल एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको बड़े अच्छे से रेडी करेंगे, ओके। नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी, आपका डेमोग्राफिक फीचर्स ऑफ इंडिया, ठीक है ना, डेमोग्राफिक डिविडेंड, ये सब जो क्वेश्चन होता है इन सबको बड़े अच्छे से रेडी करेंगे, क्योंकि इससे आपको बहुत ज़्यादा संभावना है इस बार क्वेश्चन आने का। तो आइए इसका सोल्यूशन देखते हैं क्या हो सकता था। सबसे पहले जैसा मैंने आपको बताया है एक छोटा सा इंट्रोडक्शन देंगे, नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी के बारे में क्वेश्चन है तो उसके ऊपर एक छोटा सा राइटअप देंगे तीन चार लाइन का, ओके। तो मैं अननेसेसरी रीडिंग नहीं करूँगा यहाँ पर, आप वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हैं, लिख सकते हैं, जहाँ पर कुछ समझाने लायक है मैं आपको बताऊँगा। तो की provisions of national population policy में कुछ ऑब्जेक्टिव था, और कुछ टारगेट्स था इन ऑब्जेक्टिव्स को पूरा करने के लिए, ठीक है। तो इसको जो है पहले आप ऑब्जेक्टिव्स के बारे में बता दीजिए, immediate objective, medium term objective और लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव क्या था, ठीक है ना। इमीडिएट ऑब्जेक्टिव में जो अनमेट नीड्स है, contraception, health care infrastructure, health personnel का कमी, इन सब चीज़ों को पूरा करने का लक्ष्य रखा गया था, ठीक है, जिसको तुरंत हासिल करना है। मीडियम टर्म ऑब्जेक्टिव था टीएफआर को रिप्लेसमेंट लेवल तक लाने का। टोटल फर्टिलिटी रेट ज़्यादा होगा तो पॉपुलेशन जो है ज़्यादा तेज़ी से बढ़ेगा, है ना। अगर total fertility rate replacement level के अराउंड रहेगा तो आने वाला जनरेशन एग्जैक्टली अपने पिछले जनरेशन को रिप्लेस करेगा। तो इससे क्या है कि पॉपुलेशन स्टेबल रहेगा, वो ड्रास्टिकली ना बढ़ेगा ना घटेगा। तो 2.1 जो है वो रिप्लेसमेंट लेवल है, ठीक है ना, टीएफआर का। तो इसको हासिल करने का लक्ष्य रखा गया था 2010 तक। अभी हम लोग देखेंगे कि अभी करेंटली भारत का टीएफआर क्या है। लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव था कि 2045 तक एक स्टेबल पॉपुलेशन हासिल कर लेना है। अब इन्हीं ऑब्जेक्टिव्स को पूरा करने के लिए बहुत सारा टारगेट्स था। इन टारगेट्स को याद करेंगे और इसको यूज़ करेंगे अपने आंसर में, ठीक है। जैसे कि unmet needs for basic reproductive and child health services, supplies and infrastructure, ठीक है, एक जेनरिक टारगेट। उसके अलावा चौदह साल तक एजुकेशन फ्री कर देना है, ड्रॉप आउट को बीस परसेंट से नीचे ले आना है, स्कूल ड्रॉप आउट्स को, है ना। आईएमआर को तीस से कम करना है, मैटरनल मोर्टेलिटी रेशियो को हंड्रेड से कम करना है, यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन हासिल करना है। ये सब जो है टारगेट्स था नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी के तहत, जो कि आपको मेंशन करना होगा प्रोविजंस में, है ना। डिलेड मैरिज फॉर गर्ल्स को प्रमोट करना है, इनकरेज करना है, ठीक है। अठारह साल तो ठीक है लीगली, लेकिन कोशिश करना है कि बीस साल के बाद ही मैरिज हो, है ना। इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी लगभग अस्सी प्रतिशत इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी हासिल करना, ठीक है ना। Hundred percent deliveries by trained persons को हासिल करना, ये भी जो है टारगेट्स था नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी में। हंड्रेड परसेंट रजिस्ट्रेशन होना चाहिए बर्थ डेथ वगैरह का, है ना। Indian system of medicine, yoga, Ayurveda, इन सबको मेन स्ट्रीम करना है, ठीक है ना। इन सबको समाज तक पहुंचाना है, पॉपुलराइज करना है। तो इस इस संदर्भ में तो काफ़ी काम हुआ है, वो तो आपको समझ में आ रहा होगा, है ना। मंत्रालय ही अब तो बन चुका है, आयुष मंत्रालय इन सब चीज़ों के लिए। तो ये जो है आपको मेंशन करना है वहाँ पर, ठीक है। तो ये सब कुछ टारगेट्स था आपके नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी 2000 के अंतर्गत। अब ये कितना सक्सेसफुल हुआ नहीं हुआ उस बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट कितना हो गया है अभी 33 है। 2017 का अगर बात किया जाए तो 33 था, जबकि 2010 तक ही आईएमआर को 30 से नीचे करना था, यानी टारगेट 2010 तक का ही था, लेकिन 2017 में भी अभी 30 से नीचे नहीं हो पाया। तो अगेन ये जो है एक तरह का फेलियर रहा है इस अकाउंट पर, ठीक है। पॉलिसी जो है कामयाब नहीं हुआ है इस अकाउंट में। दूसरा देखते हैं तो स्कूल एजुकेशन को फ्री करने का बात किया गया था वहाँ तक, वहाँ पर नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी में। तो अगेन चौदह साल तक, छः से चौदह साल के लिए स्कूल एजुकेशन फ्री कंपलसरी किया गया है, आपको पता है आर्टिकल 21 ए कॉन्स्टिट्यूशन में जोड़कर किस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से जोड़ा गया बताइएगा।
ड्रॉप आउट रेट 20 परसेंट से कम करने का बात किया गया था, 4.13 हो गया है प्राइमरी में, अपर प्राइमरी में 4.03 हो गया है, सेकेंडरी लेवल पे 17.06 हो गया है। तो कह सकते हैं यहाँ पर ठीक ठाक सफलता हासिल हुआ है, ठीक है। उसके अलावा लक्ष्य प्रोग्राम स्टार्ट किया गया था किस लिए, तो मैटरनल और न्यू बॉर्न जो मोर्टेलिटी है उसको रिड्यूस करने के लिए, ठीक है ना। Maternity operation theatre, labour room, इन सब चीज़ों में सुविधा को बढ़ाने के लिए ये प्रोग्राम स्टार्ट किया गया था। तो कहीं ना कहीं जो नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी है वो women and child health care से रिलेटेड तो है ही, तो अगर उससे रिलेटेड कोई काम किया गया है देश में तो आप उसको भी उसका अचीवमेंट में शामिल कर सकते हैं, ठीक है। तो आप लक्ष्य प्रोग्राम के बारे में बता सकते हैं कि ऐसा एक प्रोग्राम स्टार्ट किया गया है in pursuance to that policy, okay. उसके अलावा नेशनल रूरल हेल्थ मिशन जो है वो आयुष यानी कि आयुर्वेद, योग, नेचुरोपैथी, यूनानी, सिद्ध, होम्योपैथी, इन सबको जो है मेन स्ट्रीम करने का कोशिश किया जा रहा है नेशनल रूरल हेल्थ मिशन के तहत। तो अगेन आप ऊपर देखे थे टारगेट में था कि इंडियन सिस्टम ऑफ मेडिसिन को इंटीग्रेट करना है हेल्थ केयर सर्विसेज में, ठीक है। तो ये तो किया ही गया है। तो अगेन ये भी एक पॉजिटिव चीज़ है जो कि हुआ नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी का अगर टारगेट का बात किया जाए तो। उसी तरह इंडिया का टीएफआर अभी 2.2 है, आपको ऊपर मैंने बताया कि 2.1 होता है रिप्लेसमेंट लेवल जो कि 2010 तक हासिल करना था, लेकिन अभी भी नहीं हासिल हो पाया है, ठीक है, अभी भी 2.2 है। लेकिन कई सारा स्टेट, लगभग 25 स्टेट और यूनियन टेरिटरी जो है ऑलरेडी इसको हासिल कर लिया है, ओके। तो ये एक पॉजिटिव बात है। और दूसरा अचीवमेंट्स क्या है, तो पॉपुलेशन का ग्रोथ रेट कम हुआ है, ठीक है, 1999 से 2000 के बीच जो ग्रोथ रेट था उसके मुकाबले कम हुआ है 2001 से 2011 के बीच ग्रोथ रेट, उसको आप मेंशन कर सकते हैं, ठीक है, वो भी एक अचीवमेंट है। क्रूड बर्थ रेट डिक्लाइन हुआ है, 23.8 था 2005 में, 2017 में है 20.2। उसी तरह टीनेज बर्थ रेट वो भी 16% बोला गया था नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 3 में, जो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 4 में 8% तक आ गया। तो अगेन ये सब जो है आप अचीवमेंट्स में लिख सकते हैं, ठीक है। तो अब हम इसको कंक्लूड करेंगे। लगभग 600 वर्ड में आपको लिखना होता है आंसर, तो आप प्रोविजंस लिख लिए, उसमें क्या कुछ काम हुआ है अब तक, ठीक है, वो लिख लिए। अब आप इसको कंक्लूड कर सकते हैं अपना आंसर को, ठीक है। तो कंक्लूजन में अगेन जैसे मैंने आपको बताया, हमेशा जो है कुछ पार्टिकुलर रिपोर्ट, किसी पार्टिकुलर व्यक्ति जो इम्पोर्टेंट संबंधित व्यक्ति का बात है, किसी रिपोर्ट का बात है, किसी मंत्रालय का रिपोर्ट हो, ठीक है, कोई कमेटी का कोई बात हो, उसके थ्रू अपना बात रखने का कोशिश करेंगे, डायरेक्ट अपना बात नहीं रखेंगे, ठीक है। कुछ ना कुछ बेस बनाएंगे पहले। तो जैसे कि यहाँ पर इकोनॉमिक सर्वे 2018-19 बोला था कि जो कंट्री का पॉपुलेशन है, इंडिया का जो पॉपुलेशन है वो ड्रास्टिकली जो है अब जो है हॉल्ट हो जाएगा, वो जो बढ़ने का तो ग्रोथ रेट है वो काफ़ी कम हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो है इकोनॉमिक सर्वे बोला था। मतलब इससे ये समझ आता है कि जो हम लोग का पॉपुलेशन पॉलिसी है उसको जो है अब चेंज करने का ज़रूरत है, उसमें कुछ मॉडिफिकेशन करने का ज़रूरत है, क्योंकि जो कंडीशन दो टू थाउजेंड के आसपास प्रिवेल कर रहा था वो आने वाला एक दो दशक में नहीं रहेगा, ठीक है। तो इसीलिए इसमें जो है थोड़ा सा बदलाव करने का ज़रूरत है। Changing needs of society, society का ज़रूरत बदला है, इसकी वजह से एक नया पॉपुलेशन पॉलिसी पर अब ध्यान दिया जा सकता है, ठीक है ना। उसी तरह M M R, I M R, rural health care infrastructure, इन सब चीज़ों में हम लोग देखें अभी कि पूरी तरह से टारगेट्स को हासिल नहीं किया गया है, ओके। तो उसको भी जो है नेशनल पॉपुलेशन पॉलिसी 2000 जो है उसमें भी आ, काम करने का ज़रूरत है आगे। तो ये सब चीज़ आप कंक्लूजन में मेंशन कर सकते हैं, ठीक है। बाकी आप इसको पढ़िएगा अच्छे से और अपना आंसर अगर आप लिखे थे तो देखिएगा कि क्या कुछ पॉइंट आपका छूटा था, ठीक है। अगर इससे भी बेहतर है तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है ना। तो आ, इसी तरह से एक आंसर लिखने का कोशिश करेंगे, ओके। जो नेक्स्ट क्वेश्चन था अपना वो है इम्पेडिमेंट्स के बारे में पूछा जा रहा था। एग्रीकल्चर सेक्टर में क्या क्या इम्पेडिमेंट्स है, क्या क्या बाधा है, ठीक है ना। गवर्नमेंट क्या कुछ कर रहा है इसको सुधारने के लिए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस बार, है ना। मार्केटिंग, एग्रीकल्चरल मार्केटिंग के ऊपर, ठीक है, फार्म लॉज वगैरह की वजह से ये मुद्दा जो है कंटिन्यूसली न्यूज़ में रहता है, तो इससे भी आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है। हालांकि फार्म लॉज के ऊपर भी एक क्वेश्चन आपसे चालीस मार्क्स का पूछा जा सकता है, लेकिन ये एक जनरल क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको किसी भी एक लॉ को विशेष एक्सप्लेन करने का ज़रूरत नहीं है, बल्कि एक जनरल आंसर देना है आपको हर एक डायमेंशंस को कवर करते हुए, ओके। तो अगर एग्रीकल्चरल मार्केटिंग का बात किया जाए तो पहले इंट्रोडक्शन, एग्रीकल्चर मार्केटिंग का बात हो रहा है तो इंडिया में क्या क्या मेथड एग्रीकल्चर मार्केटिंग का उसको लिख दिए हम पहले, ठीक है। कुछ भी आपको इंट्रोडक्शन में उससे संबंधित बताना है बात, ठीक है, जो रेलेवेंट हो क्वेश्चन के। जैसे लोकल विलेज मनी लेंडर जो होते हैं उनको बेचा जाता है सामान, ठीक है, सामान यानी कि जो प्रोड्यूस होता है। उसी तरह वीकली विलेज मार्केट यानी जो साप्ताहिक गांव में जो लगता है मार्केट हाट, वहाँ पर भी किसान जो है बेचते हैं अपना सामान। उसके अलावा मंडीज़ मोस्ट पॉपुलर फॉर्म है, ठीक है, जो ए पी एम सी मंडीज़ है वहाँ पर बेचा जाता है सामान। तो ये जो है आ, कुछ मेथड्स है एग्रीकल्चर मार्केटिंग का इंडिया में, ओके। अब हम आते हैं मेन क्वेश्चन का मुद्दा पे, क्या क्या बाधा है। तो अगेन पॉइंट वाइज हम मेंशन करेंगे। स्टोरेज फैसिलिटी का बाधा के बारे में बताएंगे, ठीक है, डिस्ट्रेस सेल के बारे में बताएंगे, पुअर ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी के बारे में आप बता सकते हैं। इसमें स्टोरेज फैसिलिटी कैसे ख़राब है, ठीक है, लगभग 10 से 20 प्रतिशत जो अनाज है वो बर्बाद हो जाता है, मतलब उसको तो चूहे ही खा जाते हैं, रैट्स के द्वारा खा लिया जाता है, है ना। डिस्ट्रेस सेल, ठीक है, जो डेट रिडन फार्मर हैं जिन पे कर्ज है वो उतना इंतज़ार नहीं कर सकते हैं कि दाम बढ़ेगा तो बेचेंगे, ठीक है, उनको इंस्टॉलमेंट देना है, उनको लोन देना है, तो वो जो है जल्दीबाजी में सामान को कई बार बेच देते हैं। प्रॉपर स्टोरेज फैसिलिटी भी नहीं होता है, उसकी वजह से भी बेचना पड़ जाता है, वरना जो सामान प्रोड्यूस है वो भी जो है बेकार हो जाएगा, ठीक है, उसमें मॉइस्चर चला जाएगा, उसका क्वालिटी ख़राब हो जाएगा, है ना। उसका उसके अलावा ये जो रैट्स खा जाते हैं अनाज, वो भी समस्या है। तो डिस्ट्रेस सेल करना पड़ता है। डिस्ट्रेस सेल यानी कि अच्छा प्राइस डिस्कवरी नहीं मिल रहा है, उसके बावजूद जो है अच्छा प्राइस नहीं आपको मिल पा रहा है, उसके बावजूद जो है आप अपना सामान बेच रहे हैं, ठीक है, तो वही डिस्ट्रेस सेल हो गया। उसी तरह पुअर ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी, चाहे वो रोड की वजह से हो, चाहे व्हीकल का कमी की वजह से हो, चाहे हाई फ्यूल कॉस्ट की वजह से हो, कोई भी रीज़न हो, ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी का भी समस्या है, ठीक है। उसके अलावा प्रॉपर वेयर हाउसिंग फैसिलिटी नहीं है, ठीक है, सामान को स्टोर करने के लिए जो मंडी के पास होता है वेयर हाउसिंग, ठीक है, वो भी नहीं है। Presence of middle man, generally middle man क्या करते हैं, जो होलसेलर हैं जो सामान खरीद रहे हैं उनके फेवर में ही डील होता है जनरली, किसानों के हक हक में नहीं होता है जनरली, तो ये भी एक समस्या है। उसके अलावा अननेसेसरी डिडक्शंस कई बार लगाया जाता है, किसान को बोल दिया गया कि आपका प्रोड्यूस अच्छा नहीं है, उसका क्वालिटी ठीक नहीं है, दाम कम मिलेगा, ठीक है, तो ये भी एक समस्या है। यहाँ प्रॉपर अगर ग्रेडिंग वगैरह का व्यवस्था रहेगा तो किसान भी अश्योर्ड रहेगा कि नहीं मेरा प्रोडक्ट ठीक है, तो ये भी एक समस्या है। लैक ऑफ इंफॉर्मेशन है ना, जो प्राइस चल रहा है मार्केट में उसके बारे में भी नहीं पता होता है। अगर वहाँ पर एक इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम होगा जो रियल टाइम प्राइस के बारे में बताएगा कि अभी ये प्राइस है मार्केट में, तो अगेन बेटर प्राइस डिस्कवरी होगा फॉर फार्मर्स, है ना, तो उसका भी कमी है वहाँ पर, तो इन्फॉर्मेशन का कमी की वजह से भी मार्केटिंग में प्रॉब्लम आता है। उसके अलावा एपीएमसी एक्ट, सारा स्टेट गवर्नमेंट जो है एपीएमसी अपना अपना एक्ट लाया, state agricultural produce market regulation act, तो ये सब जो है लाया गया था इन सब समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए, लेकिन ये सब समस्या तो मेंटेन रहा ही रहा, साथ में कुछ और भी नया नया समस्या इसके थ्रू आ गया। इतना समस्या आ गया कि इसको आ, कई बार जो है आ, पूरी तरह से हटाने का भी बात किया जाने लगा, ठीक है ना, एक सर्वे वगैरह में बोला गया था। तो ये जो है ये सब समस्या तो था ही, इसमें कुछ और भी समस्या हो गया, उसके बारे में भी आप मेंशन कर सकते हैं, ठीक है। जैसे इस एक्ट के थ्रू जो भी मंडी बनाया गया था वो सब इलेक्ट्रॉनिकली कनेक्टेड नहीं था, उसकी वजह से समस्या, ठीक है। उसके बाद रजिस्टर्ड इंटरमीडियरी के थ्रू ही आपको अपना सामान, आपका प्रोड्यूस जो है उसको बेचना है, ठीक है। तो ये रिस्ट्रिक्शन हो गया एक तरह से फार्मर्स के लिए। उसके बाद एसेंशियल कमोडिटी एक्ट, ये भी कई बार लगा जाए लगा दिया जाता है कुछ प्रोड्यूस में, ठीक है ना, जिसका प्राइस वोलाटाइल होने लगता है तो उसको इसी एक्ट के तहत क्या कर देता है कि गवर्नमेंट बोल दिया कि आप इसको, मान लीजिए कोई वेयर हाउस है, बोल दिया कि इसमें आप सौ के जी ही स्टोर कर सकते हैं, ठीक है। अब मान लीजिए कि इस वेयर हाउस का कैपेसिटी है एक हज़ार के जी स्टोर करने का, तो इसका कैपेसिटी तो बर्बाद हो रहा है ना, ठीक है, इसमें जो है सो कोई इसका यूज़ नहीं हो पा रहा है पूरा, तो अगेन ये भी एक समस्या है मार्केटिंग में, ठीक है। तो इसमें क्या होता है ना, इसलिए वेयर हाउसिंग वगैरह में प्राइवेट इन्वेस्टमेंट नहीं आ पाता है। प्राइवेट इन्वेस्टर तो प्रॉफिट मोटिव से आएगा, वो चाहेगा कि अगर वो एक हज़ार के जी के लिए बनाया है तो एक हज़ार के जी उसमें आए। अगर गवर्नमेंट जो है उसको रिस्ट्रिक्टिव रिस्ट्रिक्शन लगा देगा एसेंशियल कमोडिटी एक्ट के तहत कि नहीं आप फलाना सामान जो है आप नहीं, आप दस ही के जी रख सकते हैं, सौ ही के जी रख सकते हैं, एक हज़ार नहीं रख सकते हैं स्टोर करके, तो अगेन इसका कैपेसिटी जो है वो वेस्ट होगा, तो इसमें उसको नुकसान हो जाएगा। तो ये सब वजह से प्राइवेट पार्टी भी जो है इन सब में हाथ नहीं डालता है।
तो अगेन ये भी एक समस्या है। उसके अलावा फ्रीडम नहीं है फार्मर्स को, अलग अलग तरह का ये फ्रीडम हो सकता है, जैसे कि आपको रिक्वायर्ड मंडी जो है, निर्धारित मंडी जो है वहीं पर जाकर सामान बेचना है, है ना। उसके अलावा रिस्ट्रिक्टिव ऊपर देखें ही हम कि रजिस्टर्ड इंटरमीडिएरी के थ्रू ही सामान बेचना है, ये भी एक प्रॉब्लम है फार्मर्स के लिए, है ना। फीस वगैरह भी काफ़ी समस्या है वहाँ पर, ठीक है। तो लगभग प्रोड्यूस जो होता है उसका 10 से 15% जो वैल्यू है वो फ़ी में ही चला जाता है, ठीक है। तो वो भी एक प्रॉब्लम है। पोस्ट हार्वेस्ट लॉस, अगेन ये लॉस किसी भी वजह से हो सकता है, ठीक है, मॉइस्चर की वजह से हो सकता है, ठीक है ना। आपका जो रैट्स है वो आपका अनाज जो है सो वो खा जाता है, उसकी वजह से हो सकता है, ठीक है। तो ये सब जो है लगभग 20 से पच्चीस पच्चीस प्रतिशत जो है सामान जो है आपका वेस्ट हो जाता है, बर्बाद हो जाता है किसानों का, ठीक है। तो अगेन ये भी एक समस्या है एग्रीकल्चरल मार्केटिंग में। तो इन सब समस्याओं से ओवरकम करने के लिए गवर्नमेंट कई सारा सुधार लाता रहा है, रिफॉर्म्स लाता रहा है। उन्हीं के बारे में सवाल का अगला हिस्सा है जो आपसे पूछा गया है। तो सबसे पहले रिसेंट वाले का बात कर लेंगे, ठीक है। रिसेंट यानी कि लास्ट ईयर वाला जो तीनों एक्ट था, ठीक है, दो एक्ट था और एक अमेंडमेंट। तो farmers produce trade and commerce promotion and facilitation act two two thousand twenty, इससे क्या हुआ, फ्रीडम दिया गया फार्मर्स को कि जिसको मन उसको और जहाँ मन वहाँ पर आप अपना जो प्रोड्यूस है उसको बेच सकते हैं, ठीक है। आउटसाइड एपीएमसी भी बेचने का ऑप्शन है इसमें। तो ये छोटा सा आप मेंशन करेंगे, चूँकि इस एक्ट के बारे में नहीं पूछा गया है तो बस आप हल्का सा इंट्रोडक्शन देकर छोड़ देंगे, वैसा इंट्रोडक्शन जो कि रेलेवेंट हो आपके क्वेश्चन के आंसर के हिसाब से। उसके बाद farmers empowerment and protection agreement on price assurance and farm services act 2020, जिसको कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग एक्ट भी कहते हैं, ठीक है। इसमें क्या है कि डायरेक्ट प्राइवेट पार्टी के साथ कॉन्ट्रैक्ट करके किसान जो है वो खेती कर सकता है, यानी कि प्रोड्यूस जब होगा तो उसको इस बात का टेंशन नहीं रहेगा कि कहाँ बेचेंगे, किसको बेचेंगे, वो ऑलरेडी पहले से निर्धारित रहेगा। तो अगेन ये भी एक रिफॉर्म था मार्केटिंग में सुधार लाने के लिए। उसके अलावा एसेंशियल कमोडिटी एक्ट में भी एक बदलाव किया गया, जिसमें बोला गया कि एग्रीकल्चरल कमोडिटी को हम इस एक्ट के परव्यू से बाहर रखेंगे। अभी ऊपर हम लोग देखें कि कैसे गवर्नमेंट एसेंशियल कमोडिटी एक्ट का प्रोविज़न लगा करके और स्टॉक होल्डिंग में रिस्ट्रिक्शन लगा सकता है कि नहीं अब बस इतना ही सामान आप स्टोर कर सकते हैं। तो ये सबको बोला गया कि एग्रीकल्चर कमोडिटी को इससे बाहर रखा जाएगा, ठीक है ना। उसके अलावा काफ़ी एक्सेप्शनल सर्कमस्टांस में ही ये सब लगाया जाएगा इसी एक्ट। तो अगेन थोड़ा सा जो डाउट होता है वो रह गया वहाँ पर कि एक्सेप्शनल सर्कमस्टांस को क्या हो सकता है, ठीक है। तो ये सब चीज़ जो है बहुत ज़्यादा इसको एक्सप्लेन नहीं करना है, बस थोड़ा थोड़ा सा आपको इंट्रोडक्शन देना है, ठीक है। उसके अलावा अगेन आप बात करेंगे एपीएमसी एक्ट का बात कर सकते हैं, ठीक है। वो सुधार भी है, वो प्रॉब्लम भी है, है ना। जो प्रॉब्लम था उसको ठीक करने के लिए सुधार के रूप में लाया गया, लेकिन उसमें खुद भी प्रॉब्लम डेवलप हो गया over the over the years, ठीक है।
तो एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस जो कि इधर उधर बेचा जा रहा था वो अब रेगुलेटेड मार्केट्स में लगभग 80% जो एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस है वो रेगुलेटेड मार्केट में ही बेचा जाता है एपीएमसी एक्ट के आ, मदद से ही, ठीक है। तो इसके बारे में आप मेंशन कर सकते हैं एज ए रिफॉर्म। बाकी इसमें जो समस्या था वो हम लोग ऊपर देखें ही। उसी तरह मल्टीपर्पज़ सोसाइटीज़, किसान जुड़े रहेंगे, संगठित रहेंगे, तो उससे क्या होगा, क्रेडिट हासिल करने में, मार्केटिंग हासिल करने में ये सब जो है सुविधा होगा। तो अगेन ये भी एक रिफॉर्म था। उसी तरह नेफेड, एनसीडीसी के बारे में बात कर सकते हैं। ये सब जो है किसी ना किसी तरह एग्रीकल्चरल मार्केटिंग से ही रिलेटेड है, ठीक है ना, एक्सपोर्ट वगैरह से रिलेटेड है, ठीक है, और इसका मार्केटिंग को बढ़ावा देने से रिलेटेड है। तो इन सब ऑर्गेनाइजेशन के बारे में भी आप बात कर सकते हैं कि ये सब का स्थापना भी एक तरह से एग्रीकल्चरल मार्केटिंग में सुधार करने के लिए किया गया था। उसके अलावा grading and standardization has been improved, Agmark वगैरह का आप बात कर सकते हैं कि आप जैसे कि ऊपर हम लोग देखें वो भी एक समस्या था कि ख़राब क्वालिटी बोल दिया जाता है कि आपका प्रोड्यूस जो है ख़राब क्वालिटी का है और उसको ख़राब जो है कीमत दिया जाता है, ठीक है। तो अगर ये सब सुविधा रहेगा ग्रेडिंग करने का तो जो भी बेचने के लिए आए हैं किसान उनको कंफर्म रहेगा कि नहीं हमारा प्रोड्यूस जो है फलाने क्वालिटी का है तो हमको ये जो प्राइस है वो तो मिलना ही चाहिए, तो वहाँ पर उनको कोई फिर गड़बड़ प्राइस नहीं देगा, ठीक है। तो ये भी एक रिफॉर्म है, इसको भी आप लिख सकते हैं। उसके अलावा सेंट्रल वेयर हाउसिंग कॉरपोरेशन 1957 में स्टैब्लिश किया गया था। आपको पता ही था कि वेयर हाउसिंग का भी समस्या है देश में, ठीक है, वेयर हाउसिंग एंड स्टोरेज वगैरह के लिए, तो इसका स्थापना भी एक प्रकार से अच्छा कदम था, ठीक है। उसके अलावा कई सारा छोटा छोटा चीज़ है जिसको ज़्यादा एक्सप्लेन करने का ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपको अपने वर्ड लिमिट में बने रहना है, है ना। तो स्पेशल बोर्ड्स सेटअप किया गया था, आपको पता है कई सारा प्रोड्यूस के लिए, जैसे प्लांटेशन, एग्रीकल्चरल जो क्रॉप है, ठीक है, टी वगैरह के लिए जैसे स्पेशल बोर्ड ही बना दिया गया है उसके प्रमोशन के लिए, है ना। उसी तरह फ्यूचर्स ट्रेडिंग अलाउ किया गया है, ये सब इकोनॉमी का चीज़ है, वो सब अभी डिस्कस नहीं करेंगे क्या होता है। तो फ्यूचर्स ट्रेडिंग अलाउ किया गया है कुछ एग्रीकल्चरल कमोडिटी में, ठीक है, तो इसको किसी दूसरे चैप्टर में कभी डिस्कस करेंगे क्या होता है फ्यूचर्स। उसके अलावा agricultural and processed food export development authority APEDA, इसका भी गठन किया गया। अगेन ये सब जो है कहीं ना कहीं एग्रीकल्चरल मार्केटिंग में सुधार के ही ऑब्जेक्टिव से किया गया था, ओके। तो इन सब चीज़ों को आप सुधार में मेंशन कर सकते हैं। उसके अलावा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है ई नाम, इसके बारे में भी मेंशन करेंगे, ठीक है। वर्ड लिमिट में रहना है, लेकिन जितना पॉइंट आता है सबको डालना है वहाँ पर, है ना। चाहे कोई पॉइंट छोटा करना पड़े, शॉर्ट में लिखना पड़े, पूरा सेंटेंस कंप्लीट नहीं हो रहा है कोई बात नहीं, शॉर्ट में लिखकर उसको छोड़ देंगे, लेकिन पॉइंट नहीं छोड़ेंगे। अगर कोई सॉलिड पॉइंट आपके दिमाग में आ रहा है तो उसको ज़रूर मेंशन करेंगे, है ना। तो नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट जो बनाया गया, ठीक है, और मंडीज़ को जो है आपस में जोड़ा गया, ये सब चीज़ को भी मेंशन करेंगे अगर आप वर्ड लिमिट में रह रहे हैं तो। यहाँ पर मुझे आपको ये चीज़ बताना था इसलिए मैंने इसको यहाँ पर नहीं जोड़ा था, ठीक है। तो ई नाम को भी ज़रूर मेंशन करेंगे। और उसके अलावा इकोनॉमिक सर्वे कंक्लूड कर देंगे उसके बाद। Economic survey over several years have expressed concerns over functioning of APMC mandi.
तो इकोनॉमिक सर्वे कंटिन्यूअसली जो है एपीएमसी का कार्यकलाप जो है उस पर सवाल उठाता रहा है और उसको लेकर चिंता व्यक्त किया है, ठीक है ना। तो लेकिन जो 2020 वाला जो आपका लॉज आया, फार्म लॉज, फार्म लॉज जिसको आप बोलते हैं, उसको लेकर के वो एक पॉजिटिव बात बोलता है इकोनॉमिक सर्वे कि they herald a new era of market freedom which can go a long way in improving lives of small and marginal farmers in India, ठीक है। उसके बारे में कहता है कि वे बाजार की स्वतंत्रता के एक नए युग की शुरुआत कर रहे हैं, ठीक है ना। यानी वो एक्ट्स अगर लागू होता है इकोनॉमिक सर्वे की नज़र में वो एक अच्छा पहल है, ठीक है, सरकार का, जो कि जितने भी स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर्स हैं उनके लाइफ को चेंज करने में काफ़ी हेल्प करेगा, ठीक है। तो अब तो बाकी देखा जाएगा कि वो कैसा परफॉर्म करता है। मेन तो इम्प्लीमेंटेशन है, लॉज तो सब अच्छे ही मोटिव से बनाया जाता है, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन कैसा होता है नहीं होता है उस पर बहुत कुछ डिपेंड करता है। तो ये सब जो था आप मेंशन कर सकते हैं अपने आंसर में। और इस तरह से अपना आज का जो दो क्वेश्चन का एजेंडा था वो कंप्लीट होता है। अगले वीडियो में हम लोग बाकी बचा हुआ दो क्वेश्चन को देखने का कोशिश करेंगे, ठीक है। तो तब तक फिर पढ़ाई करते रहिए, अपना ख्याल रखिए, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.